देश के नंबर 1 Telecom कंपनी रिलायंस ने फिर एक नया रिकॉर्ड बनाया है। 5G सेवा में ये रिकॉर्ड बनाने के साथ ही Jio ने एक बार फिर अपनी प्रतिद्वंदी कंपनियों को पीछे छोड़ दिया है। क्या है ये Jio का ये नया कमाल, 5G में क्या बनाया नया रिकॉर्ड, ये सब हम आपको इस रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं। हेलो एंड welcome, मैं हूं श्रेया ठाकुर और आप देख रहे हैं biztak. Telecom सेक्टर में चल रही 5G की दौड़ में एक बार फिर मुकेश अंबानी आगे निकल आए हैं। reliance jio ने 17 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के 50 शहरों में एक साथ 5G service launch करने का एक नया रिकॉर्ड बनाया है। 50 नए शहरों के इस लिस्ट में अब सहारनपुर, झांसी, कोटा, बीकानेर, सोनीपत, सिरसा, रोहतक, पानीपत, करनाल, हिसार, अंबाला, धनबाद और पुरी समेत कई शहर शामिल हो गए हैं। Jio की true 5G service क्या है ये हम आपको आगे इस रिपोर्ट में बताएंगे। उससे पहले Jio के नए रिकॉर्ड की पूरी बात कर लेते हैं। 17 राज्यों के 50 शहरों में एक साथ 5G service launch करने के साथ ही अब Jio की true 5G सेवा 184 तक पहुंच गई है। नई 5G सेवा वाले NCR के शहरों की बात करेंगे तो इनमें पानीपत, रोहतक, करनाल, सोनीपत और बहादुरगढ़ शामिल हैं। इसके अलावा यूपी में झांसी, अलीगढ़, मुरादाबाद और सहारनपुर में भी ये सेवा अब शुरू हो गई है। इन्हीं नई 50 शहरों में हरियाणा के अंबाला, हिसार और सिरसा भी शामिल हैं। अब आपको बताते हैं कि Jio true 5G service क्या है। दरअसल Jio ने अपनी 5G सेवा को Jio true 5G नाम दिया है। Jio के बीटा ट्रायल का welcome offer invitation आधारित है। इसका मतलब यह है कि कंपनी कुछ चुनिंदा Jio यूजर्स को इनविटेशन भेजेगी और फिलहाल वही इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। अब जिन शहरों में रिलायंस की नई 5G सेवा शुरू हुई है वहां welcome offer के तहत इनवाइट किए यूजर्स को 1 Gbps की स्पीड पर अनलिमिटेड डेटा मिलेगा। फिलहाल तो ये सेवा लिमिटेड ग्राहकों को दी जा रही है ताकि वो इसका अनुभव कर सकते हैं। Jio कंपनी का दावा है कि साल 2023 के अंत तक पूरे देश में ये सेवा पूरी तरह से लॉन्च कर दी जाएगी। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही जो हमारे नए व्यूअर्स हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।